तेश भर के मुसल्मानों के मसीह बने घूम रहे AIM आया मध्यक्षा सुद्धिन ओवैसी जब भी यूपी को लेकर कुछ बोलते हैं तो उन्हें मुहकी खानी पड़ती है धार में कटर्ता की लंबी चादर ओड़े ओवैसी को एक बार फिर से करारी पटकनी तब खानी पड़ी जब यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित जयनाथ ने AIM आईयम पर तगड़ा पलटवार किया दरसल ओवैसी ने एक रैली में यूपी पुलिस को लगभग च्रेतामनी भरे लहजे में चुनौती देते हुए कहा था कि मैं तो उन पुलिस के लोगों से कह रहा हूँ याद रखो हम तुम्हरे जल्मों को भूलने वाले नहीं हैं हम याद रखेंगे ये सब और जब हालात बदलेंगे तब तुम्हें बचाने कौन आएगा उवैसी यही नहीं रुके थे उन्होंने आगे योगी का भी नाम लेते हुए कहा कि जब योगी अपने मठ में चले जाएंगे मोधी पहाडों में चले जाएंगे तब कौन आएगा ये हम नहीं भूलेंगे याद रखो उवैसी के सनफरत भरे और जहर उगलते बयान पर तो उनके खटिया यूपी पुलिस ही खड़ी कर देती लेकिन हमेशा अपने समवधानिक कर्तवियों के दायरे में काम करने वाले उत्तर प्रदिश पुलिस ने उवैसी की लफाजी को ठीक उसी तरह अंदेखा कर दिया जिस तरह हाथी अपनी मस्ती में मचलते हुए अन्य जानवरों को कर देता है पर योगी भला कहा मानने वाले थे वो भी तब जब हमला राज्य के पुलिस और पियम मोदी पर हुआ हो उवैसी के इस बयान पर योगी ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा इंतजार करो वक्त आएगा तब हैदराबाद भी भाग्य नगर बनेगा क्या आप उनसे सत्यनारण की कथा सुनना चाहते हैं और उवैसी जैसों से तो आप क्या ही उम्मीद कर सकते हैं क्या आप उनसे सत्यनारण की कथा सुनना चाहते हैं ओवैसी और उनके जैसों का राग रंग भारत के गौरावर भारत की सांस्कृतिक राष्ट्रबाद का प्रतीक हो ही नहीं सकता है फिर योगी ने अंत में पंच लाइन देते हुए कहा ओवैसी जैसों के जो संसकार हैं उसे वो बोलेंगे और मेरे जो संसकार हैं वो मैं बोलूँगा योगी के इस बयान के बाद ओवैसी की बोलती बंद हो गई है और उन्हें सूझ नहीं रहा कि वो क्या कहें क्योंकि उवैसी भली भाती जानते हैं कि अन्य जगहों पर वो कुछ भी कहें या करें शायद कुछ नहो पर यूपी की तरफ नजर डालने वालों को उनहीं के अंदाज में यहां की जनता जवाब देती है